मैं अद्याग जी आपको दो कहानी बताना चाहता हूँ और ये वर्सों से मेरे मन में था इस पारलेमेंट में दो बार संजोग से मैं 2009 में सांसाथ बन कर आया अनुराग ठाकुर जी से लेकर राजना जी सबों के साथ काम करने का मौका मिला सर दो हजार 11 और 2013 में दो भेंकर घ 2011 में जिसकों कि ये लागू नहीं करना चाहते थे बिल लेकर आए और जब बिल इधर से इंट्रोड्यूस हो रहा था तो इनी के सहयों की दल के सांसदों को इसी कॉंग्रेस में इसी वेल में पीटा साथ दो बिल था एक महिला रिजर्वेशन का 2011 में और 2013 में प्रमोशन इन रिजर्वेशन और प्रमोशन इन रिजर्वेशन में मैं जब बात करूँगा तो ये पूरे के पूरे बेंच खड़े हो जाएंगे सर यहीं वी नरायन स्वामी बिल को पेस कर रहे थे समाजबादी पार्टी के यस्वीर सिंग सिडूल कास थे सर यही यस्वीर सिंग यहाँ पारलिमेंट में उस तरब से गए वी नरायन स्वामी का उन्होंने बिल खीच हिया इस पार्लेमेंट में इसी लोग सभा में सर सबसे पहले वेल में यदि उसका कॉलर पकड़ने के लिए कोई आया ते ही मैडम स्वीमती सोनिया गादी जिस्तिर से और नीरत सेकर वहाँ खड़े थे मुलाईम सिंह यदा बाहर थे और मैं वहाँ से कूट का टेबल पर आया और मैंने कहा कि आप यहाँ की तानासा नहीं है आप यहां की रानी नहीं है इस वेल में आप मारपिट नहीं कर सकती हैं और इनके जो तिने लेपिडेंट थे विलास म आदम ने कहा यदि बीजेपी नहीं होती तो आज के डेट में हमारे सांसद नहीं बसते आपने तो सांसदों के हधिया करने की गोश्ट इसके और उसी दल के साथ उसी 26 दल के साथ ये आए हैं जिनका की मांग सिकता ही नहीं है कि महिला को रिजर्वेशन मिले चाहे वो राश् ये कानून के विरोध में जाकर, इस सम्विधान के विरोध में जाकर और उसके सारे उधारने के 96 से लेके आस तक क्यों नहीं लागू हुआ, उसी के कारण ये कभी OBC Reservation की बात करते हैं, कोटा विदिन कोटा की बात करते हैं, राज्य सभा में जो है उसको अधिकार देने की बिधान परिशद में क्यों नहीं Reservation दिया, उसकी बात करते हैं, फिर वो बात करते हैं कि 2024 से क्यों नहीं लागू होगा, इनको सब कुछ पता है, ये देश सम्विधान से चलता है